राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ प्रमुख मोहन भागवत की खिलाफत करने वाली कांग्रेस भी राष्ट्रपति पद के लिए उनके नाम की पैरवी कर रही है। शिवसेना के बाद कांग्रेस का नाम भी अब भागवत को राष्ट्रपति पद का दावेदार बनाने वालों की लिस्ट में जुड़ गया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और सीनियर कांग्रेस नेता जफर शरीफ ने कहा है कि राष्ट्रपति पद के लिए मोहन भागवत के नाम पर विचार किए जाने पर किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए। जफर शरीफ ने पीएम मोदी को पत्र लिखकर कहा कि मुझे निजी तौर पर लगता है कि राष्ट्रपति पद की दावेदारी के लिए मोहन भागवत के नाम से किसी को परेशानी नहीं होनी चाहिए। दरअसल मीडिया के कुछ हलकों में ऐसी खबरें हैं कि मोदी सरकार आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत को अगला राष्ट्रपति बना सकती है। शिवसेना की ओर से ऐसी मांग की गई थी कि हिंदुत्व का चेहरा और साफ छवि वाले मोहन भागवत को देश का अगला राष्ट्रपति बनाया जाए। वहीं इन सब अटकलों के बीच भागवत ने साफ कर दिया है कि वो राष्ट्रपति पद की रेस में नहीं है। तो शिवसेना के बाद अब कांग्रेस ने भी भागवत को राष्ट्रपति बनाने का समर्थन किया है। हालांकि मोहन भागवत राष्ट्रपति बनने से इनकार कर रहे हैं। अब देखना होगा कि प्रणब मुखर्जी के बाद अगला राष्ट्रपति कौन बनता है। देखते रहिए DB Live.